यूपी सरकार भले ही बेटियों की सुरक्षा के लिए फिक्रमंद हो लेकिन जमीनी हकीकत कुछ और ही बया करती दिखाई दे रही है दरिंदों ने किशोरी को हवस का शिकार बनाया जिसमें पुलिस ने अभी तक रिपोर्ट तक दरज नहीं की है वही गाएं को चारा डालने गई एक छात्रा के साथ भी रेप करने का प्रियास किया गया चात्रा के शोर मचाने और चीक ने परना सिर्फ उसे बेरहमी से पीटा गया बलकि उसका मोबाइल चीन कर उसे तोड़ा गया ताकि वह पुलिस को फोन न कर सके नाकाम दरिंदो ने उसे जान से मारने की धमकी भी दी जिससे छात्रा डरी वैसे हमी हुई है ताजमामला मूसा जाग शेत्र का है जांगाएं को चारा डालने गई छात्रा को दरिंदो ने हवस का शिकार बनाने का प्रियास किया जिसे छात्रा ड़ गई और रह चीक ने चिलाने लगी दरिंदो की बदनियती देख छात्रा ने अपने मुबाइल से पुलिस की मदद लेनी चाही लेकिन दरिंदो ने मुबाइल छीन कर उसे तोड़ दिया पधवाज शात्रा ने कप्तान को शिकायती पत्र सोंप कर नियाय की गुहार लगाई है मेरे पापा ने कुछ भी बोला वह भाई ने तो भाई को भी माला और भाग गए मारके अमा घर पर अकेली थी ममा इने पहुण किया पुलिस को तो पुलिस ने भी नहीं सुनी वी ती तो आई भी थी तो मेरे भाई को इल्टा पगड़ के ले गई के पी सिंग दरोबाजी आये थे लेकिन मैं हुआ गई थी तो उन्होंने मुझे गलत गाली दी थी और गाली गलोज करके और चले गए